Hi friends and welcome back to another video और जैसे कि अभी आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे लिखा है Your device will reboot automatically to update MIUI Global Stable latest version तो दोस्तों अगर आप Note 5 के user है और अभी तक आपको MIUI 11 का update नहीं मिला एपके phone के अंदर या फिर MIUI 10 अभी भी आप use कर रहे हैं तो मैं आपको बताऊंगा कैसे स्टार्ट करते हैं तो भाई लोगों यह मेरे पास Redmi Note 5 और मैं आपको बता देता हूं इसके अंदर मैंने कोई भी TWRP recovery कुछ भी नहीं है जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था और यह आप अपने phone में बहुत ही असानी से कर सकते हैं बस इसके लिए हमें एक फाइल चाहिए जो कि आपको Mio 11 अपडेट दिलाएगी तो यह वह फाइल आप ध्यान से देख लिजए मैंने इसका लिंक वैसे दिस्क्रिप्शिन में दे रखा है वन क्लिक में आपको डाउड करना है और डाउट करने के भाद इसको अमें इंट्रल मेमोरी के अइंडर टाल लेना है ताकि हम अपडेट कर सकें ऑसके बाद आपको जो अपने फोन कर लेना है याद रखे डाट आपका ओपन होना चाहिए और सेटिंग में जाने के बाद थ्री डोर टीकर आपके तो जैसे कि आप देख रहे है getting informed और यहां पर message आ गया है your device will reboot automatically to update MIUI global stable version तो इसमें कोई भी data आपका जो है erase नहीं होगा तो आप इसको simply आपडेट कर सकते हैं बहुत ही असानी से हो जाएगा तो यहां पर reboot and update पर आमें क्लिक करना है description जैसे आपकी complete होगी phone अपने आप reboot हो जाएगा और मैं जो आपको time बता हूँ तो इसमें पांच मिनट से भी कम time लगेगा मतलब उससे भी जल्दी हो जाएगा तो यह अगर आप loading देखेंगे यह 100% तक होगी उसके बाद जो है phone आपका on हो जाएगा तो पांच मिन बात देखते हैं तो अभी हमारा phone जो है वह almost on हो चुका है अभी आप देख रहे होंगे यहाँ पर जो आपको changes दिख रहे होंगे phone के अंदर changes के जो आप text देख रहे होंगे वही आपको change दिख रहा होगा और मैं भी phone को unlock करता हूँ क्योंकि हमारे phone के अदर MIU 11 आ चुका है तो यहाँ पर आप देखेंगे यह है MIU 11 जो कि आप देख रहे होंगे install हो चुका है यहाँ पर next करना है और इसको पूरा set करना है जो कि हमें थोड़े बहुत इसके features के बारे में बताएगा तो इसको skip नहीं कर सकते हैं तो हमें इसे next next कर देना है और यहाँ पर update now तो phone हो गया है और अभी आप देख रहे होंगे phone के अंदर MIU 11 आ चुका है global stable और जो icon pack से आप देख रहे हैं काफी अच्छे लग रहे है साथ में यहाँ पर अगर आप अपडेटर app के अंदर देखते तो इसके अंदर आ गया है MIU 11 का latest global stable version build number भी आप देख लीजी 11 11.0.2.0 है और मैं आपको बता दूँ दोस्तों फोन की जो performance है वो काफी सही हो गयी है साथ में यहाँ पर काफी सारी new animation new features इसमें हमें मिल गए हैं और मैं आपको एक बार सेटिंग में दिखाता हूं यहाँ पर जो android security patch level है वो भी आपको updated हो गया है 2019.10.1 का मिल गया है मतलब explain कर दूँगा जो भी इसके अंदर new features आये हैं जैसे कि यहाँ पर quick reply notification का या फिर launcher gaming turbo उन सब के बारे में मैं आपको पूरी वीडियो बनाऊंगा बाकी यह तरीका बहुत ही simple है method है जो कि आप अपने phone के अंदर MIU 11 को install कर सकते हैं और उसको use कर सकते हैं तो I hope कि दोस्तों आपको यह छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी और कैसे आप अपने phone के अंदर MIU 11 इस्ट्रॉल कर सकते हैं अगर आपके phone में update नहीं आया है तो इस method को apply कीजिए और अपना phone के अंदर enjoy कीजिए MIU 11 को और वीडियो अच्छी लेगी हो तो वीडियो को like क ना चैनल पर नहीं आए तो आप इसको subscribe भी कर सकते हैं तो मिलता हूँ आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए thanks